Hello, नमस्ते, how are you all today. आज के वीडियो में ये खूबसूरत सी सिंपल सी mehndi की डिज़ाइन हम बनाने जा रहे हैं। इसके बारे में मैं ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दूँ उससे पहले आज के वीडियो में जिस कमेंट को हम शाउट आउट देने जा रहे हैं उसके बारे में बात कर लें। वैसे तो इतनी सारी कमेंट्स आई हैं और हर एक कमेंट शाउट आउट के काबिल है। मैं बता नहीं सकती आप लोगों को, जब मैं सारी कमेंट पढ़ रही थी मैं कितना इमोशनल फील कर रही थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि सारी कमेंट के ज़रिए जो प्यार और आशीर्वाद आप लोग ने मुझे दिया है, मैं रियली थैंकफुल हूँ गॉड की कि उन्होंने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी। क्योंकि कल जब मैं नहीं रहूँगी फिर भी जो नॉलेज मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है वो मेरे वीडियो के ज़रिए और जो आप लोगों ने सीखा है वो आप लोगों के नॉलेज के ज़रिए आगे की पीढ़ी को पास ऑन होगा, वो हमेशा यहाँ रहेगा। I am really really grateful to God कि उन्होंने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी कि मैं ये नॉलेज जो मेरे पास है मैं आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँ। और शायद इसी को लॉ ऑफ अट्रैक्शन या लॉ ऑफ कर्मा कहते होंगे कि जितनी कड़ी मेहनत मैं करती हूँ ये आर्ट को आप लोगों तक पहुँचाने के लिए, और उसी के बदले में मुझे आप लोगों से मिल रहा है ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद। जी हाँ, मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन में, लॉ ऑफ वाइब्रेशन में बिलीव करती हूँ और मैं उसकी प्रैक्टिस भी करती हूँ। और इसीलिए जब मैं ये सब पॉजिटिविटी को देखती हूँ मेरा मन प्रसन्नता से भर जाता है। Law of attraction, law of vibration अगर आप लोगों ने नहीं सुना है, इसके बारे में अगर आप जानना चाहते हो, मेरे कुछ अफर्मेशन है जो मैं हर रोज़ प्रैक्टिस करती हूँ, इसके बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो कमेंट के ज़रिए मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं डेफिनेटली उसके बारे में आप लोगों के साथ बात करूँगी। चलिए तो हम आज की कमेंट को देख लेते हैं। पहली कमेंट है एफ अंजुम की तरफ से, जो लिखती है, बीना जी आप मेरी इंस्पिरेशन हो, mehndi लगाने का काम मैंने छोड़ दिया था, बट एक दिन आपका मोटिवेशनल वीडियो देखकर ये काम अब मेरा पैशन और प्रोफेशन बन गया है। God bless you. I am so happy कि मेरी वीडियो के ज़रिए, मेरी इंस्पिरेशन के ज़रिए आपने ये काम वापस शुरू किया है। अब जो हमारी दूसरी कमेंट आई है वो है शबाना अहमद की ओर से, और वो कहती है, happy teachers day ma'am. T thoughtful, E energetic, A amazing, C caring, H helpful, E encouraging, R responsible, मैम आज मेरे को एक साल हो गया है आपसे mehndi सीखते हुए और बहुत खुश हूँ कि मेरे को इतनी क्यूट टीचर मिली है। शायद मैं इतनी अच्छी mehndi कहीं और नहीं सीख पाती जो कुछ आपसे सीखा है। आप जो भी बोलते हो सब सही से समझ में भी आता है। Thanks ma'am, love you ma'am. I am also very thankful आपके ये इतने क्यूट से मैसेज के लिए। सच्ची में बहुत क्यूट सा मैसेज था आपका। चलिए तो अब हम डिज़ाइन पे फोकस करते हैं। आज का जो डिज़ाइन है वो बहुत ही सिंपल है और beginner फ्रेंडली है। मैंने बिगिनर्स को ध्यान में रखते हुए ही पूरा डिज़ाइन तैयार किया है। शायद इस तरह की डिज़ाइन को बैंगल वाली डिज़ाइन भी कहते हैं, चूड़ियों वाली डिज़ाइन भी कहते हैं। मुझे कंफर्म पता नहीं है, आप डिज़ाइन देख के मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि चूड़ियों वाली डिज़ाइन में शायद बॉर्डर्स होती है, बॉर्डर के बाद बॉर्डर होती है। तो आर्म पे हमने वही काम किया है, हमने बहुत सारी बॉर्डर्स डाली है और खूबसूरत सी बॉर्डर्स डाली है। एक बात मैं बता दूं, गलती मुझसे ये हो गई है इस डिज़ाइन में, और गलती ये है कि ये एक्चुअली बैक हैंड की डिज़ाइन है, पीछे की डिज़ाइन है, हाथ के पीछे की डिज़ाइन है, और मैंने गलती से उसको हाथ में आगे लगा दिया है। लेकिन कोई बात नहीं, डिज़ाइन है, जहाँ मन चाहे वहाँ लगा सकते हो। तो ये तो सिर्फ आप लोगों की इंफॉर्मेशन के लिए मैं बता देती हूँ कि ये डिज़ाइन हाथ में पीछे ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो जी हाँ, हमने डिज़ाइन की शुरुआत में फ्लोरल बंच बनाया है, कुछ बेल फ्लावर के आजू बाजू बनाई है और हमने पेस्लीज बनाई है। सिंपल सा फ्लावर अरेंजमेंट हमने किया है। फिर मुझे एक स्ट्रक्चर्ड डिज़ाइन चाहिए था और इसीलिए मैंने बॉर्डर डाली है। और जब भी अनइवन स्ट्रक्चर क्या था, वो जो फ्लोरल अरेंजमेंट है वो अनइवन स्ट्रक्चर है, उसके ऊपर कोई भी डिज़ाइन अगर सेट नहीं होती तो आप उसके थोड़े दूर एक बॉर्डर लगा के फिर चेक से पूरा एरिया भर दो, या तो कोई भी फिलर एलिमेंट से पूरा एरिया भर दो। ये बहुत ही आसानी वाली ट्रिक है। जब भी आप कोई भी डिज़ाइन में कंफ्यूज हो जाओ, कोई भी ऐसा अनइवन स्ट्रक्चर है जहाँ पे आपको पता नहीं चल रहा है कि इस डिज़ाइन में आगे कैसे क्या कर सकते हैं, तो ये बहुत ही सिंपल सा एक ट्रिक है। आप एक बॉर्डर थोड़ी सी दूर पे लगा दो और अनइवन स्ट्रक्चर को इस बॉर्डर को कनेक्ट करते हुए या तो आप कोई चेक्स बना दो या तो आप कोई फिलर एलिमेंट से उसको पूरा भर दो। जब आप बॉर्डर बनाते हो तो उसके ऊपर कोई भी डिज़ाइन बनाना बहुत ही आसान हो जाता है।
यहाँ पर मैंने बहुत ही सिंपल वाले स्वस्तिक के चेक्स का इस्तेमाल किया है। जो बॉर्डर बनाई है वो थोड़ी सी डिफरेंट है, लेकिन मैं अपने बहुत पुराने वीडियो में ये बॉर्डर बना चुकी हूँ। शायद मैंने ये बॉर्डर अपने प्रैक्टिस वीडियो में भी बनाया है। अब जैसे मैंने कहा ये beginner फ्रेंडली डिज़ाइन है, इसीलिए मैं बहुत उसमें कॉम्प्लिकेटेड एलिमेंट नहीं डाल रही हूँ, जैसे कि पिकॉक या तो कोई डिफ़िकल्ट वाला फ्लावर, वो सब मैं नहीं डाल रही हूँ। और ये थोड़ा बैंगल वाला डिज़ाइन है। तो जो ये रिस्ट का एरिया है उसमें जो पूरी डिज़ाइन मैंने बनाई है वो पूरे एक बैंगल की डिज़ाइन है और उसके बीच में जो मैंने जाली वाली डिज़ाइन है, ये जाली वाली डिज़ाइन एक्चुअली मेरी कमज़ोरी है। मुझे ऐसा लगता है कि मैं अच्छे से उसको नहीं बना पाती, थोड़ी मेरे लिए कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है, तो इसी के लिए मैं उसकी प्रैक्टिस कर रही थी और ये एक्चुअली बहुत अच्छे से बनी है। अगर आप थोड़ा सा सिंपल से उसमें जाओ तो ये जाली की डिज़ाइन बहुत खूबसूरत लगती है और ये बहुत ही पॉपुलर भी है। तो पूरा ये जाली वाला जैसे बैंगल हमने पहना है ना, वैसा ये लुक देता है, क्योंकि उसके आजू बाजू हमने लीफ बनाए हैं, सिंपल सी हमने फ्रिल की है और रिस्ट के एरिया में इस तरह की डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत लगती है। अगर ये जाली की डिज़ाइन आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड हो रही है, मैं चाहूँगी कि आप प्रैक्टिस करो, लेकिन अगर कॉम्प्लिकेटेड हो रही है तो आप कोई भी अलग से फिलर एलिमेंट से ये एरिया भर दो, तो बिल्कुल भी ये डिज़ाइन खूबसूरत लगेगी। लेकिन जाली ज़्यादा खूबसूरत <laughs> लग रही है ऐसा मुझे लग रहा है इस पॉइंट पे। अब मैं डिज़ाइन में रिस्ट में जो बना रही हूँ वो तो एक बॉर्डर की डिज़ाइन थी। अब जो मैंने पाम के एरिया में लिया है वो डोम वाला बहुत ही सिंपल स्ट्रक्चर है जो बहुत ही पॉपुलर है। एक्चुअली ये जो mehndi की स्टाइल है वो मेरी स्टाइल नहीं है, ये जो स्ट्रक्चर भी है वो मेरा स्टाइल नहीं है, लेकिन मैंने एक नया स्ट्रक्चर ट्राई किया है, डिज़ाइन में एक नई स्टाइल ट्राई की है। बहुत सारे एलिमेंट, जैसे मैंने कहा कि जाली का जो एलिमेंट है वो भी मेरा कंफर्ट स्टाइल नहीं है, फिर भी मैंने ट्राई किया है। तो इस डिज़ाइन में सिंपल एलिमेंट तो है, लेकिन मेरे कंफर्ट जोन से बाहर निकल कर मैंने ये डिज़ाइन को पूरा बनाया है। तो कई बार ऐसा होता है कुछ नया ट्राई करने के लिए, कुछ नया सीखने के लिए हमें अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ता है। कुछ रूल भी मैंने इस डिज़ाइन के साथ, अपने खुद के बनाए हुए रूल भी मैंने इस डिज़ाइन के साथ ब्रेक किए हैं। अब जो ये पूरा डोम वाला शेप है वो पाकिस्तानी स्टाइल mehndi में बहुत ही पॉपुलर है। आप लोगों ने देखा होगा कि पाकिस्तानी टाइप जो mehndi होती है उसमें इस तरह के डोम की डिज़ाइन वो लोग बहुत खूबसूरती के साथ बनाते हैं। तो मैंने आज थोड़ा सा उसको ट्विस्ट देके अपने डिज़ाइन में उसको इस्तेमाल किया है। I think इस तरह के जो डोम वाले शेप है वो पुरानी जो ट्रेडिशनल mehndi थी उसमें भी बहुत पॉपुलर हुआ करते थे, लेकिन मैंने पूरे डोम को बारीक डिज़ाइन से भरने के बजाय मैंने अपना थोड़ा सा मॉडर्न फ्यूज़न स्टाइल इसमें ऐड किया है। जो फ्लावर हमने डिज़ाइन की शुरुआत में बनाए थे उस फ्लावर को मैंने यहाँ पे अरेंज किया है और फिर जो बाकी का एरिया, उसका आजू बाजू का खाली एरिया जो बचा था उसको मैंने सिंपल बारीक वाले स्वर्ल से भर दिया है, ताकि जो हमारे फ्लावर है वो डिज़ाइन में दिखे, क्योंकि आजू बाजू का जो भरने का एरिया है वो इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन ये फ्लावर पूरी डिज़ाइन में इस स्वर्ल की वजह से उठकर बाहर आ रहे हैं। और फिर मैंने इस डोम को थोड़ा सा हल्का सा फ्रिल और गल्फ की जो पत्तियां होती है उससे डेकोरेट किया है। इस तरह के शेप अगर आप बनाने की प्रैक्टिस करते हो, आपकी लाइन परफेक्ट आती है, तो सिंपल डिज़ाइन होने के बावजूद भी ये डिज़ाइन बहुत बहुत खूबसूरत लगती है। इसीलिए जब भी आप प्रैक्टिस करो तो शेप को अच्छे से बनाने की कोशिश करो, क्योंकि वो लाइन अगर आपकी smooth neat and clean line बनेगी तो ऑटोमेटिक आपकी डिज़ाइन बहुत खूबसूरत लगेगी। एक्चुअली उसके ऊपर मैंने दूसरा लेयर में जो डोम किया है, बहुत ही ट्रेडिशनल पाकिस्तानी स्टाइल डिज़ाइन में ये होता है, लेयर में डोम आगे बढ़ाना। तो वही जैसे मैंने कहा मैं कर रही हूँ। पहले थोड़ी कंफ्यूजन थी कि मैं थंब के एरिया में शेप दूँ या ना दूँ, लेकिन मुझे परफेक्शन चाहिए था डिज़ाइन में, इसीलिए मैंने फिंगर का डिज़ाइन जो सोचा था दिमाग में वो बदल दिया और थंब के एरिया को भी पूरा शेप से कवर कर लिया। आप चाहो तो दोनों डोम के बीच में जो जगह है उसे कम भी रख सकते हो, लेकिन पीछे जो हम डिज़ाइन बनाते हैं, जैसे मैंने कहा मैंने गलती कर दी है, मैंने डिज़ाइन <laughs> आगे बना दी है, ये डिज़ाइन पीछे ज़्यादा खूबसूरत लगेगी, तो पीछे की डिज़ाइन ऐसी खुली खुली अच्छी लगती है, ज्वेलरी टाइप का उसका लुक आता है। अब दूसरा जो मैंने नियम ब्रेक किया है अपने लिए, मैं ज़्यादातर एक समान जो रिपीटेटिव एलिमेंट होते हैं वो इतना नहीं डिज़ाइन में फॉलो करती, लेकिन मैंने फिंगर का पूरा एरिया, उसकी टॉप तक का पूरा एरिया एक ही डिज़ाइन से भर दिया और सरप्राइजिंगली ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। इस तरह के filler element, repetitive filler element हम लोग ट्रेडिशनल स्टाइल mehendi design में पहले जब आशा सावला जी की डिज़ाइन हम करते थे तब हम इस तरह से किया करते थे कि मेन मोटिफ हम डाल देते थे, फिर आजू बाजू का एरिया एक ही तरह की इस तरह की डिज़ाइन से पूरा भर देते थे। कई बार वो रिपीटेटिव लगता था तो इसीलिए मैंने ये इस्तेमाल करना बंद कर दिया था, लेकिन आज मैंने किया और ये खूबसूरत लग रहा है। अब फिंगर की डिज़ाइन के बारे में जान लीजिए। आज मैंने पांचों फिंगर के कैप की जो डिज़ाइन है उसमें अलग-अलग डिज़ाइन बनाई है। हालांकि हम ऐसा नहीं करते, लेकिन आपको आइडिया देने के लिए मैंने ये किया है।
तो I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगेगा। ढेर सारी कमेंट के ज़रिए मुझे बताइए कि आपको आज की डिज़ाइन कैसी लगी, क्योंकि मैंने कैप में भी आप लोगों के साथ 5 डिफरेंट वेरिएशन शेयर किए हैं जो आपकी डिज़ाइन में आप इस्तेमाल कर सकते हो। इसी के साथ मैं बिना artpassion से अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। हम बहुत जल्दी वापस मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay blessed, stay inspired and keep inspiring everyone. Thank you everyone. Take care. Bye bye. See you.